Hello friends, Bharat humanities classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम Haryana samany Gyan से संबंधित अपना लेक्चर नंबर फोर डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम पंद्रह क्वेश्चंस, लेकिन वही फिफ्टी प्लस question answer को यहाँ पर क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। On written we are discussing here fifteen question, but जब हम डिटेल में उसका डिस्कस करेंगे तो पचास प्लस क्वेश्चन अभी हम डिस्कस करेंगे, और ये सारे ही क्वेश्चन किसी न किसी एच एस एस सी एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज में दिखने वाले पहिए का रंग कैसा है? तो आपका आंसर होगा गहरा नीला। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। देखिए, राष्ट्रीय ध्वज को भारतीय संविधान सभा के द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को क्या किया गया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृति प्रदान की गई थी। ठीक है, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा ने संसद के रूप में कार्य किया और तभी राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय ज्ञान और राष्ट्रपति का क्या किया था, निर्वाचन किया था। तो देखिए, जो अशोक चक्र है जिसके अंदर 24 तिलियां हैं और वो 24 घंटे को क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज में दिखने वाला जो पहिया है उसके अंदर कितनी स्टिक्स हैं, 24 हैं, जो 24 आवर्स को क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है। नंबर एक। नंबर दो, राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा ने कब स्वीकृति दी? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हरियाणा के पूर्व में है? तो हरियाणा के पूर्व में जो आपका राज्य है वो है आपका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। कौन सा है? उत्तर प्रदेश। देखो, हरियाणा की जो सीमा है पांच राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है। अब वो कौन-कौन से पांच राज्य हैं? सबसे पहले आपका आ गया उत्तर प्रदेश, दूसरा हमारी जो सीमा साझा करते हैं हम राजस्थान से, हिमाचल प्रदेश से, उत्तराखंड और पंजाब। ये पांच ऐसे राज्य हैं जहां हरियाणा अपनी सीमा को क्या करता है, साझा करता है। और आपको पता है कि दिल्ली हरियाणा के बिल्कुल टच कर रहा है, जो एक यूटी है, और दूसरा अपना क्या है, चंडीगढ़, जो हरियाणा की क्या है, राजधानी भी है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सीमाओं से लगते हुए जो राज्य हैं उनसे संबंधित है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, पाँच हजार साल पुरानी सिंधु घाटी सभ्यता वर्तमान दिनों के किस जिले में मिली? तो वर्तमान दिनों के किस जिले में मिली? तो आपका आंसर होगा हिसार। क्या होगा? हिसार। हिसार के अंदर कौन से स्थान पर मिली? तो राखी गढ़ी। और हिसार में पाँच हजार साल पुराने सिंधु घाटी सभ्यता के क्या मिले हैं, अवशेष मिले हैं। और हिसार में किस स्थान पर मिला है ये ध्यान रखना है आपको, राखी गढ़ी। कहाँ पर मिली? राखी गढ़ी। ठीक है, नेक्स्ट कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र के अंदर आपका क्या है? कर्ण का टीला है। ध्यान से सुनना, कर्ण का टीला आपका कुरुक्षेत्र के अंदर क्या है? स्थित है। रांची झारखंड राज्य की क्या है? राजधानी है। ये झारखंड की क्या है? राजधानी। ठीक है। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, लाख की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है, तो लाख की चूड़ियों के लिए आपका आंसर होगा महेंद्रगढ़। क्या है आंसर? सी ऑप्शन आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा महेंद्रगढ़ लाख की चूड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। अंबाला के अंदर क्या बनते हैं? वैज्ञानिक उपकरण। क्या बनते हैं? जो साइंटिफिक इक्विपमेंट्स बनते हैं, वैज्ञानिक उपकरण, इसके लिए क्या है? ये प्रसिद्ध है। रोहतक आपका पता है एशिया का सबसे बड़ा क्या लगता है? आपका कपड़ा मार्केट लगता है, उसके लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा कुरुक्षेत्र, करनाल और कैथल जो है वो बासमती चावल, चावल की एक वैरायटी होती है बासमती, ठीक है, उसके लिए क्या है? प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र के युद्ध का वर्णन धृतराष्ट्र को किसने सुनाया था? तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है संजय ने, क्योंकि धृतराष्ट्र अंधे थे और संजय ने महाभारत का जो वृत्तांत है वो किसको सुनाया था? धृतराष्ट्र को सुनाया था। अब महाभारत से संबंधित और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ। महाभारत की रचना किसने की? तो महर्षि वेदव्यास ने की। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाभारत का दूसरा नाम क्या है? तो वह है जय संहिता। क्या है? जय संहिता। यह युद्ध कितने दिन चला? 18 दिन। यही कारण है कि श्रीमद् भागवत गीता में 18 कितने हैं? अध्याय हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, महाभारत में हरियाणा के रूप में दर्शाया गया है, तो हरियाणा को बहुधान्यक प्रदेश के रूप में क्या किया गया है? दर्शाया गया है। महाभारत में हरियाणा को बहुधान्यक कहा है। कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र को हर्षचरित्र में श्रीकंठ जनपद कहा है। हर्षचरित्र में इसको क्या कहा गया है? श्रीकंठ जनपद। ठीक है, ये आपको क्या रखना है? ध्यान रखना है, श्रीकंठ जनपद। नेक्स्ट आपका क्या है? पटना। पटना का पुराना नाम क्या है? पाटलिपुत्र। और पटना इस समय किसकी राजधानी है? ये आपको ध्यान रखना है कि ये किसकी राजधानी? बिहार की राजधानी है। और आपका जो हरियाणा है या हरियाणु है, ये मुख्यतः पुष्पदंत द्वारा रचित महापुराण में किसका नाम है? हरियाणा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से नेता द्वारा संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को कब प्रस्तुत किया? तो 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया, जो बाद में संविधान की क्या बना? प्रस्तावना बना। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार कब किया गया? तो आपका आंसर होगा 22 जनवरी 1947। 22 जनवरी 1947 को इसको क्या किया गया था? स्वीकार किया गया था। 13 दिसंबर 1946 को इसको क्या किया गया था प्यारे बच्चों? इसको प्रस्तुत किया गया था भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू।
द्वारा। नेक्स्ट इसके अंदर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ये देखिए प्रारूप समिति थी। प्रारूप समिति कब बनी? सबसे पहले ध्यान रखिए 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और उसके जो चेयरपर्सन थे वो कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिन्हें भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो संविधान सभा के परमानेंट क्या बने थे? अध्यक्ष बने थे और स्वतंत्र भारत के प्रथम क्या बने थे? राष्ट्रपति भी बने थे। नेक्स्ट है वल्लभ भाई पटेल, जिनको भारत का आयरन मैन कहा जाता है, जिन्होंने पाँच सौ पैंसठ देशी रियासतों को इकट्ठा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो सबसे ऊंचा स्टैचू है वो किसका है? वो आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसबेस्टस किस जिले में पाया जाता है? तो एसबेस्टस को कैल्शियम, इसके अंदर कैल्शियम सबसे ज़्यादा होता है और ये चमकदार होता है और ये आपके महेंद्रगढ़ के अंदर पाया जाता है। महेंद्रगढ़ को मुख्यतः क्या कहा जाता है? खनिजों का शहर कहा जाता है। ठीक है, खनिजों की बात हो रही है तो हिसार के अंदर आपका क्या पाया जाता है? करनाल और हिसार में शोरा पाया जाता है। करनाल और हिसार के अंदर शोरा खनिज पाया जाता है। कौन सा खनिज पाया जाता है? शोरा। ठीक है, और गुरुग्राम के अंदर क्या पाई जाती है? चीनी मिट्टी। क्या पाई जाती है? चीनी मिट्टी। ये आपको क्या रखना है? ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हरियाणा के लोगों द्वारा पहने जाने वाली पगड़ी क्या कहलाती है? तो हरियाणा में इसको क्या कहते हैं? खंडवा कहते हैं। क्या कहते हैं? खंडवा। जो पगड़ी हमारे बुजुर्ग जो पहनते हैं उसको हम क्या कहते हैं? खंडवा कहते हैं। ठीक है, खंडवा हरियाणा में खंडवा शान का प्रतीक माना जाता है, इज्जत का प्रतीक माना जाता है। पगड़ी मारवाड़ी ढंग की जो पगड़ी होती है उसको पगड़ी कहते हैं। खेस जो होता है वो मोटे सूत का जो चद्दर होता है उसको खेस कहते हैं। और लोई जिसको हम सर्दी में ओढ़ते हैं चद्दर को हम क्या कहते हैं? लोई कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के हिसार जिले में कौन सी झील स्थित है? तो हरियाणा के हिसार जिले में आपकी ब्लू बर्ड, आपका आंसर क्या होगा? ब्लू बर्ड झील। तो अब आपको ये सारा पता होना चाहिए कि कर्ण झील कहाँ पर है। तो कर्ण का टीला भी कहाँ बताया था? करनाल के अंदर बताया था। तो ये आपकी कहाँ हो गई? करनाल के अंदर। ठीक है, तिलियार झील आपकी कहाँ पर है? रोहतक के अंदर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रोहतक, और ये HTET के अंदर भी पूछा गया है। टिक्कर ताल जो झील है ये आपकी कहाँ पर है? ये आपकी पंचकुला में स्थित है। कहाँ पर है? पंचकुला। ठीक है, ये जितने भी क्वेश्चन है काफ़ी क्या है, इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो वीडियो को क्या करें, लाइक, चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि प्रतिदिन जो भी मैं आप वीडियो बनाता हूं जीके से रिलेटेड या एसएस पॉलिटिकल साइंस ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड, वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंड पाइपर नामक स्थल कहाँ पर स्थित है? तो ये हमारे जिला जो रेवाड़ी है उसके अंदर क्या है, स्थित है। नाईवाड़ी के पास ये क्या है, सैंड पाइपर नामक स्थल क्या है, स्थित है। ठीक है, मिथातल आपका कहाँ पर हो जाएगा? भिवानी के अंदर। कहाँ पर हो जाएगा? भिवानी। ठीक है, इसके अलावा जो खोखर, खोखरा कोटा है ये आपका कहाँ हो जाएगा? रोहतक के अंदर। कहाँ हो जाएगा? रोहतक। और बरवाला जो है वो आपका कहाँ पर हो जाएगा बच्चों? हिसार के अंदर। कहाँ हो जाएगा? हिसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन हरियाणा में अपने हास्य और व्यंग्यपूर्ण कविता के लिए प्रसिद्ध है? तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो कलाकार है जिनका नाम क्या है, सुरेंद्र शर्मा है। सुरेंद्र शर्मा हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले से संबंध रखते हैं और 2013 में उन्हों, उनको क्या मिला था भारत सरकार के द्वारा? पद्मश्री अवार्ड। क्या मिला था? पद्म श्री अवार्ड से उनको क्या किया गया था? सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? 2013 के अंदर। ठीक है, इसके अलावा जो फेमस पर्सनैलिटी हैं इनके भी नाम है दयाचंद मयाना। दयाचंद मयाना हरियाणा के जॉन मिल्टन के नाम से भी जाने जाते हैं और ये रोहतक से है। तो हरियाणा का जॉन मिल्टन किनको कहा जाता है? दयाचंद मयाना को कहा जाता है, जो किस जिले से हैं? आपके रोहतक जिले से हैं। गजेंद्र वर्मा सिरसा जिले से हैं, गायक है, संगीतकार है, साउंड रिकॉर्डिंग से इसका क्या है, संबंध है। सोनू निगम बहुत अच्छे प्रसिद्ध गायकार, ठीक है, और इनका जन्म कहाँ हुआ था? फरीदाबाद जिले के अंदर। कहाँ पर हुआ था? फरीदाबाद जिले के अंदर। ठीक है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और चारों पर्सनैलिटी से रिलेटेड आपको क्या करना है, ये लर्न करने है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विनोबा भावे के संदेश जनता तक पहुंचाने के लिए कौन सी हरियाणवी कवि मधुर गाने गाते थे? तो इसका आंसर है भाई परमानंद। अब सबसे पहले ये देखिए कि विनोबा भावे कौन थे। Vinoba Bhave was the spiritual heir of Mahatma Gandhi. आध्यात्मिक उत्तराधिकारी थे विनोबा भावे किनके? महात्मा गांधी जी के। देखो जो भाई परमानंद थे ये भारतीय जो स्वतंत्रता संग्राम के महान क्या थे, क्रांतिकारी थे, जिनकी स्मृति पर क्या निकाला गया था, डाक टिकट भी निकाला गया था। इसके बाद आता है पंडित नेकी राम। क्या है? पंडित नेकी राम, जिनका जन्म अठारह सौ सतासी में भिवानी जिले के कैलगा गांव में हुआ। इन उनकी जो साप्ताहिक पत्रिका संदेश थी उन्हें हरियाणा केसरी के नाम से जाना जाता है। पंडित नेकी राम को किस नाम से जाना जाता है? हरियाणा केसरी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र की स्थापना करनाल में किस वर्ष हुई? तो आपका आंसर होगा 1955, 1955 में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र की स्थापना कहाँ हुई? करनाल में हुई। कब हुई? 1955 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेकचंद सैनी के साथ जुड़े हैं। नेकचंद सैनी के साथ कौन जुड़े हैं? तो आपका आंसर होगा रॉक गार्डन, आपका ए ऑप्शन क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। रॉक गार्डन कहाँ पर स्थित है? चंडीगढ़ में स्थित है। इसको मूर्तिकला उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चंद्रावल जो फिल्म है, हरियाणा की पहली सुपरहिट फिल्म चंद्रावल, जो कब आई थी? उन्नीस सौ चौरासी। और उन्नीस सौ चौरासी में सिख दंगे भी हुए थे, ये भी आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, क्योंकि 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को सत्यन सिंह और बेअंत सिंह ने किसको गोली मारी थी? इंदिरा गांधी जी को गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद दिल्ली और कई अनेक राज्यों के अंदर क्या फैले थे, सिख विरोधी दंगे फैले थे। इसके अलावा जो लाल पसीना है वो आपका उपन्यास है, जिनका यह उपन्यास किसने लिखा? अभिमन्यु अनंत का है, अभिमन्यु अनंत। और सीप का मोती एक साहित्यिक रचना है जिसके रचनाकार है हेमराज निर्गम, हेमराज निर्गम। तो फ्रेंड्स, आज हमने इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन आपके साथ Haryana samany Gyan से संबंधित किए हैं। ये सारे क्वेश्चन आपको वीडियो के देखते हुए सारे लर्न करने, पूरी वीडियो देखनी है और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत।